नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Arvind में। तो आज की हमारी वीडियो पर्यावरण सब्जेक्ट पर होगी, जो कि मध्य प्रदेश सब इंजीनियर और मध्य प्रदेश टीचर पात्रता परीक्षा दोनों में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल रखता है। तो आते हैं पहले पॉइंट पे। तो ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण पृथ्वी का तापमान बढ़ता है या घटता है? तो पृथ्वी का तापमान बढ़ता है। ग्रीन हाउस इफेक्ट के कारण पृथ्वी का तापमान बढ़ता जाता है। पर्यावरण का दुश्मन किस वृक्ष को कहा जाता है? तो यूकेलिप्टस यानी सफ़ेदा के वृक्ष को कहा जाता है। ग्रीन हाउस प्रभाव क्या है? तो ग्रीन हाउस प्रभाव में सूर्य की किरणें पृथ्वी पर आ जाती हैं, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड की गैसें के घेरे के कारण वापस नहीं जा पाती। मतलब ग्रीन हाउस गैस में जब कार्बन डाइऑक्साइड गैसें अर्थ पर तो आ जाती हैं, लेकिन वापस रिटर्न नहीं जा पाती हैं। उसके बाद राष्ट्रीय वन नीति में कितने प्रतिशत भूभाग पर वृक्ष लगाना अनिवार्य है? तो तैंतीस प्रतिशत वृक्ष लगाना अनिवार्य है। ग्रीन पीस क्या है? तो ग्रीन पीस एक पर्यावरण योजना है। पर्यावरण विभाग की स्थापना कब की गई? तो पर्यावरण विभाग की स्थापना 1980 में की गई। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो नैरोबी केन्या। उसके अलावा डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर जेनेवा है। उसके बाद inter I L O international labour organisation का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो नैरो तो वो भी जेनेवा में है। उसके अलावा मेट्रोलॉजिकल यानी मानसून विभाग का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो वो भी जेनेवा में है। आते हैं अगले पॉइंट पे। तो टाइगर राज्य मध्य प्रदेश को जाना जाता है। टाइगर राज्य मध्य प्रदेश को क्यों जाना जाता है? क्योंकि मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा टाइगर पाए जाते हैं, इसलिए मध्य प्रदेश को टाइगर राज्य से जाना जाता है। वन महोत्सव किसने प्रारंभ किया था? तो के एम मुंशी ने वन महोत्सव स्टार्ट किया था। विश्व वन्य जीव संरक्षण कोष के कोष का हेडक्वार्टर कहाँ पे स्थित है? तो स्विट्जरलैंड में। सोफोकेशन क्या होता है? तो सोफोकेशन ये वह फिनोमिना होती है जहाँ ऑक्सीजन की कमी का प्रभाव पड़ता है। सर्वाधिक ओजोन सरकारी गैस सर्वाधिक ओजोन कहाँ किसके कारण पाई जाती है? तो सी ओ, सर्वाधिक ओजोन में कौन सी गैस पाई जाती है? तो C F C. C F C क्या होता है? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन। और वृक्षों का आदमी किसे कहा जाता है? तो सुंदरलाल बहुगुणा को कहा जाता है। सर्वाधिक जैव विविधता ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट एरिया में पाई जाती है। बॉटनिकल पार्क कहाँ पे है? तो बॉटनिकल पार्क लखनऊ में है। पृथ्वी दिवस किस दिन को मनाया जाता है? तो 22 अप्रैल को। और चौ बाईस मार्च को क्या मनाया जाता है? तो वाटर डे। 22 मार्च को हम वर्ल्ड वाटर डे के के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। उसके अलावा 5 जून को विश्व इन्वायरमेंटल दिवस के रूप में मनाया जाता है। रेड डाटा बुक विलुप्त के क्या है? तो रेड डाटा बुक विलुप्त से के संकट वाली प्रजातियों के बारे में होता है। विश्व का सबसे प्रदूषित नगर कौन सा है? Mexico City. सीएनजी का फुल फॉर्म क्या है? तो compressed natural gas. CNG CNG का full form compressed natural gas. ध्वनि सुन कितने डेसिबल तक हम ध्वनि सुन सकते हैं? तो 65 डेसिबल तक हम ध्वनि सुन सकते हैं। भविष्य का ईंधन किसे कहते हैं? तो भविष्य का ईंधन हाइड्रोजन को कहते हैं। भारत का पर्यावरण शिक्षा केंद्र कहाँ है? तो भारत का पर्यावरण शिक्षा केंद्र अहमदाबाद गुजरात में है। इंदिरा गांधी वानिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो 21 मार्च को मनाया जाता है। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहाँ पे है? तो भोपाल में स्थित है। आपदा के प्रकार कितने प्रकार के होते हैं? तो आपदा दो तरह की होती है, एक प्राकृतिक आपदा, एक मानवीय आपदा। तो प्राकृतिक आपदा कैसे क्या होती है? तो बाढ़, सूखा, चक्रवात, बादल का फटना, भूस्खलन और सुनामी। वहीं मानवकृत आपदा क्या है? तो रासायनिक दुर्घटना, परमाणु दुर्घटना, बमबारी, जनसंख्या विस्फोट, मानव जनित हेतु भूस्खलन। तो इस तरह से आपदा दो प्रकार की होती है, मानव जनित और प्राकृतिक और मानव जनित। भूकंप, भूकंप को क्या कहते हैं? तो भूकंप को अगर इंग्लिश में अर्थक्वेक, अर्थक्वेक कहते हैं। भूकंप के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो सिस्मोलॉजी कहा जाता है। भूकंप यंत्र है सिस्मोग्राफ। सर्वाधिक भूकंप वाला देश कौन सा है? तो जापान है। भूकंप मापने की इकाई रिएक्टर स्केल। समुद्र में उठने वाले भूकंप की, की लहरें सुनामी कहलाती हैं। भारत में सर्वाधिक भूकंप वाला क्षेत्र हिमाचल प्रदेश और गुजरात। गुजरात में कच्छ का एरिया ज़्यादा होता है। उसके बाद सुनामी शब्द जापानी शब्द से लिया गया है। उसके बाद रिएक्टर में कित रिएक्टर स्केल, रिएक्टर स्केल में कितने तक रीडिंग होती है? तो जीरो से नौ तक रिएक्टर स्केल पर रीडिंग होती है। तो एक बार ब्रीफ में हम पढ़ते हैं, भूकंप की स्टडी को सिस्मोलॉजी कहते हैं, भूकंप मापी यंत्र को सिस्मोग्राफ कहते हैं। सर्वाधिक भूकंप वाला देश जापान है। भूकंप मापने का इकाई रिएक्टर स्केल है। रिएक्टर स्केल की लिमिट जीरो से नौ तक होती है और समुद्र में उठने वाले भूकंप को सुनामी कहते हैं। भारत में सर्वाधिक भूकंप वाला क्षेत्र हिमाचल प्रदेश, गुजरात है। विश्व में सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो एशिया। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो एशिया है। उसके बाद विश्व की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो माउंट एवरेस्ट। माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? 8848 से अब 8850 मीटर हो गई है। यानी माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? तो 8850 मीटर।
एशिया को अफ्रीका से अलग कर कौन करता है? तो लाल सागर और स्वेज सागर, स्वेज लाल कैनाल और स्वेज कैनाल। जैसे एशिया है, अफ्रीका और एशिया को कौन अलग करता है? तो एक कैनाल करती है। वो कैनाल किससे जोड़ती है? लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ती है। और उस कैनाल का क्या नाम है? तो स्वेज कैनाल नाम है। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो अरब प्रायद्वीप है। विश्व का सबसे ऊंचा पठार पामीर का पठार। एशिया की सबसे लंबी नदी यांगसी, तो एशिया की सबसे लंबी नदी यांगसी। विश्व का सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र मानसीराम चेरापूंजी में पाया जाता है। लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ती है वह नहर है स्वेज नहर। तो लाल सागर और भूमध्य सागर, लाल सागर इधर है, भूमध्य सागर इधर, इन दोनों को जो जोड़ती है कौन सी नदी है? तो स्वेज, कौन सी कैनाल है? तो स्वेज कैनाल ये दोनों महासागरों को जोड़ती है। और ये कैनाल किसके लिए फेमस है? तो ये ट्रांसपोर्टेशन पर्पज के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इससे ट्रांसपोर्टेशन ज़्यादा होता है। और ये किस कंट्री में, कंट्री में होके जाती है? तो ये मिस्र कंट्री में होके जाती है, जो इजिप्ट, इजिप्ट कंट्री नाम से जानते हैं, मिस्र। तो इस उसके बाद विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप, बड़ा महाद्वीप कौन है? तो अफ्रीका महाद्वीप। अफ्रीका महाद्वीप में स्वर्ण, स्वर्ण आग दक्षिण में जाना जाता है। मतलब पहला क्वेश्चन देखिए, विश्व का सब दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन है? तो अफ्रीका है। उसके बाद इधर का छोड़ दी। हीरो की नगरी बर, इनवरेली, इनवरेली, बरेली नहीं इनवेरेली। उसके बाद जनजातियों का महाद्वीप कौन है? तो अफ्रीका। सबसे ज़्यादा जनजातियाँ कहाँ पाई जाती हैं? तो अफ्रीका महाद्वीप में पाई जाती हैं। दक्षिण का ब्रिटेन किसे कहते हैं? तो न्यूजीलैंड कहते हैं। न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय पक्षी क्या है? तो कीवी। न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय पक्षी कीवी है। और दक्षिण का ब्रिटेन की, दक्षिण का ब्रिटेन न्यूजीलैंड कंट्री है और न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय पक्षी कीवी है। न्यूजीलैंड की तरफ छोटी कौन सी है? तो माउंट कुक सबसे छोटी है। लैंड ऑफ कंगारू किसे जाना जाता है? तो ऑस्ट्रेलिया को जाना जाता है। वनों का देश किसे कहा जाता है? यानी फॉरेस्ट ऑफ कंट्री कांगो को जाना जाता है। कांगो देश को वनों का देश कहा जाता है। सबसे बड़ा बंदरगाह कौन है? तो न्यूयॉर्क का सबसे बड़ा बंदरगाह है। सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन शिकागो में। शिकागो कहाँ पे है? तो अमेरिका में है। न्यूयॉर्क कहाँ है? तो अमेरिका में है। चीनी का कटोरा किसे कहा जाता है? तो क्यूबा को कहा जाता है। वहीं चीनी सबसे ज़्यादा भारत में कहाँ होती है? तो उत्तर प्रदेश में होती है। रेड इंडियन जनजाति क्या है, कहाँ पर पाई जाती है? तो मैक्सिको में पाई जाती है। श्वेत महाद्वीप कह, कहते हैं अंटार्कटिका को। सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ पे है? तो माउंट एबोस में।
मृदा का वितरण, तो मृदा कितने तरह की होती है? तो जलोढ़ मृदा, जलोढ़ मृदा, काली मृदा, लाल मृदा, लेटेराइट मृदा, पर्वतीय मृदा, स्थलीय मृदा, उसके अलावा पीट मृदा भी होती हैं। तो ये मृदा के प्रकार होते हैं। उसके बाद हरित क्रांति की बात करते हैं। तो हरित क्रांति क्या होता है? तो भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है? तो एम एस स्वामीनाथन है। विश्व में हरित क्रांति के जनक नॉर्मन बोरलॉग है, नॉर्मन बोरलॉग। हरित क्रांति का संबंध किससे है? तो खाद्यान्न उत्पादन से है। और हरित क्रांति भारत में कब लाई गई थी? तो उन्नीस सौ छाछठ सड़सठ में लाई गई थी। उसके बाद हरित क्रांति का सर्वाधिक प्रभाव पड़ा गेहूं की फसल पर। उसके अलावा तो हरित क्रांति का सबसे ज़्यादा प्रभाव कहाँ पड़ा? तो गेहूं की फसल पर। उसके अलावा इसके साथ गेहूं और धान की भी फसलें उगाई गईं। तो भारत में हरित क्रांति के जनक एम एस स्वामीनाथन हैं। वहीं अगर विश्व स्तर पर देखें तो नॉर्मन बोरलॉग है, जो अमेरिका के थे। हरित क्रांति का संबंध है खाद्यान्न उत्पादन बढ़ाने से। श्वेत क्रांति का संबंधित है दुग्ध उत्पादन के लिए। श्वेत क्रांति के जनक है डॉक्टर वर्जिन कुरियन। और डॉक्टर श्वेत क्रांति किस दिन मनाई जाती है? तो 26 नवंबर को मनाई जाती है। श्वेत क्रांति का संबंध दुग्ध उत्पादन से है। टू फोर डी क्या है? तो खरपतवार नाशी दवा है। जैविक कृषि अपनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? यानी which one is first organic state in India? तो सिक्किम इसका करेक्ट आंसर है। हरी खाद वाली फसल सनई, ढैंचा, लोबिया, उड़द, मूंग और ज्वार है। सफ़ेद सोना किसे कहते हैं? तो कपास को सफ़ेद सोना कहते हैं। अल्फांसो क्या है? तो एक आम है। उसके बाद धान की किस्में जया, पद्मा, पंकज, जमुना, साबरमती, ताइचुंग 65। तो जया, पद्मा, पंकज, साबरमती, ताइचुंग और 65 ये धान की फसलें हैं। धान के खेत में जैव उर्वरक के तौर पर सर्वाधिक उपयुक्त कौन सा है? तो जैव उर्वरक एजोला। भारत के प्रमुख पठार, तो भारत के प्रमुख पठार कौन कौन से हैं? तो भारत का सबसे बड़ा सबसे बड़ा पठार दक्कन का पठार है, जो महाराष्ट्र में पाया जाता है। भारत का सबसे ऊंचा पठार लद्दाख का पठार जम्मू कश्मीर में। विश्व का सबसे ऊंचा पठार तिब्बत का पठार जो चीन में है। भारत का रूट रूट छोटा नागपुर का पठार, झारखंड संसार की, की छत। तो जो भारत का रूट छोटा नागपुर का पठार है, छोटा नागपुर का पठार कहाँ है? तो झारखंड में है।
और दक्कन का दक्कन का पठार जो कि महाराष्ट्र में। उसके अलावा जैसे मध्य प्रदेश में मालवा का पठार है, इस तरह से। संसार की छत किसे कहा जाता है? तो पामीर के पठार को। भारत भारत में पठार कौन से हैं? तो दक्कन का पठार, छोटा नागपुर का पठार, कारबिंग पाट पठार, उसके अलावा मालवा का पठार, श्री लंकन बुंदेलखंड का पठार, मेवाड़ का पठार, कर्नाटक का पठार, दंडकारण्य का पठार। अब आते हैं रामसर साइट पर। तो रामसर साइट क्या होती है? तो ये आर्द्र भूमि आर्द्र भूमि के बारे में बात करते हैं। तो रामसर सम्मेलन आर्द्र भूमि संरक्षण से विश्व आर्द्र भूमि का प्रथम सम्मेलन 2 फरवरी उन्नीस सौ इकहत्तर में ईरान के रामसर शहर में हुआ था। तो रामसर सम्मेलन 2 फरवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को ईरान के रामसर शहर में हुआ था। भारत में वर्तमान में रामसर साइटों की संख्या कितनी है? तो 47 है। वहीं यूनेस्को साइटों की संख्या कितनी है? तो यूनेस्को साइटों की संख्या 40 है। उसके बाद जम्मू कश्मीर में कौन सी झील है? तो चिल्का झील चिल्का झील नहीं है, बुलर झील है। उसके अलावा उसके बाद सामोरी झील, आर्द्रभूमि, सुरेमन और मानसरोवर झील है। ओडिशा में कौन सी झील है? तो चिल्का झील और भीतरकनिका जो है झील है। आंध्र आंध्र प्रदेश में लूजिंग, त्रिपुरा, रुद्रसागर झील भी है। पश्चिम बंगाल के पूर्वी कोलकाता में आर्द्रभूमि है। तो पश्चिम बंगाल में रामसर साइट कौन सी है? तो पूर्वी कोलकाता आर्द्रभूमि और सुंदरबन का डेल्टा। सुंदरबन का डेल्टा कौन बनाता है? तो गंगा नदी और ब्रह्मपुत्रा नदी सुंदरबन का डेल्टा बनाती है, जो कि मैंग्रोव वनस्पतियाँ पाई जाती हैं यहाँ पे ज़्यादा, और ये आर्द्रभूमि है। मध्य प्रदेश में भोज आर्द्रभूमि। भारत का सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र दामोदर की घाटी। भारत का सबसे बड़ा कोयला खनन क्षेत्र झरिया झारखंड। तो भारत में सबसे बड़ा कोयला खनन क्षेत्र झरिया झारखंड। वहीं मध्य प्रदेश में बात करें तो सिंगरौली, और सिंगरौली को पावर हाउस ऑफ मध्य प्रदेश भी कहा जाता है। किस प्रकार के कोयले को कार्बन का प्रतिशत मात्रा अधिक होती है? एंथ्रेसाइट कोयले में 80 प्रतिशत के पंचानवे परसेंट तक भूरा कोयला के नाम से जाना जाता है, जो नाइट कोयला कहते हैं। तो 80 से पंचानवे परसेंट कोयले होता है जो एंथ्रेसाइट कोयला कहा जाता है। भारत की पहली तेल शोधक कारखाना स्थापित किया गया था तो असम के डिगबोई में। तो भारत में पहली बार तेल शोधक कारखाना कहाँ स्थापित किया गया था? तो असम राज्य के डिगबोई में। भारत में पवन ऊर्जा उत्पादन में प्रथम राज्य है तो तमिलनाडु है। बायोडीजल निर्माण के लिए जेट्रोफा वाली ऊर्जा पृथ्वी के भूभाग से प्राप्त होती है तो ये ऊर्जा होती है। तो बायोडीजल कहाँ से कैसे होती है? तो ये जेट्रोफा ट्री से हमें प्रोडक्शन किया जा सकता है।
उसके अलावा पेट, पेट्रोल के लिए प्रसिद्ध बंदरगाह कौन है? तो हल्दिया हुगली नदी पर जो वेस्ट बंगाल में है। उसके बाद भारत में जारी बंदरगाहों के उदाहरण कांडला डायमंड हार्बर। और कांडला डायमंड हार्बर, कांडला कहाँ पे है? तो कांडला गुजरात में है। और डायमंड हार्बर तो भारत में भारी बंदरगाहों का उदाहरण, जारी बंदरगाहों का, तो कांडला और डायमंड हार्बर। दीनदयाल बंदरगाह का नाम चेंज हुआ है और कांडला क्या किया है? तो कांडला कर दिया। कांडला का नाम दीनदयाल बंदरगाह रख दिया गया है जो कि गुजरात में है। और उसके बाद भारत की सबसे लंबी सड़क कौन, भूपेंद्र हजारिका पुल ढोला सदिया से 9.1 किलोमीटर है। मतलब कि दीनदयाल बंदरगाह का नाम चेंज करके कांडला, कांडला बंदरगाह का नाम चेंज करके दीनदयाल बंदरगाह रख दिया गया। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट कि भारत की सबसे लंबी सड़क कौन सी है? तो भूपेंद्र हजारिका सड़क। और ये कहाँ से है? तो पुल ढोला से सदिया के बीच में है, पुल ढोला से सदिया के बीच में। और इसकी लेंथ कितनी है? तो 9.15 किलोमीटर। भूपेंद्र हजारिका पुल निर्मित किया गया है ब्रह्मपुत्रा नदी पर। और कौन से नदी पर है? तो ब्रह्मपुत्रा नदी पर है। और ब्रह्मपुत्र नदी और गंगा के साथ मिलती है तो कौन सा डेल्टा बनाती है? तो सुंदरबन का डेल्टा बनाती है। सुंदरबन के डेल्टा किस लिए और प्रसिद्ध है? तो मैंग्रोव की वनस्पतियों के लिए। भारत का सबसे लंबा प्लेटफार्म कौन है? तो गोरखपुर। और गोरखपुर कहाँ है? तो गोरखपुर उत्तर प्रदेश में है। और गोरखपुर में और फेमस क्या है? तो गोरखपुर से योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं। उसके अलावा गोरखपुर में टेराकोटा फेमस है। उसके अलावा गोरखपुर में के पास चौरी चौरा नामक जगह पर 1922 में चौरी चौरा ट्रेन दुर्घटना हुई थी। भारत की सबसे लंबी दूरी तय करने वाली ट्रेन कौन सी है? तो विवेक एक्सप्रेस भारत की सबसे लंबी दूरी तय करने वाली एक्सप्रेस ट्रेन है। और ये कितने, कितनी दूरी तय करती है? तो four two eight six kilometre दूरी ट्रेवल करती है। तो सबसे लंबी दूरी तय करने वाली ट्रेन विवेक एक्सप्रेस है जो कि four two eight six kilometre दूरी तय करती है। भारत की सबसे लंबी रेल सुरंग पीर पंजाल रेल है, पीर पंजाल रेल सुरंग है। भारत में सबसे ऊंची सड़क लेह मनाली जो है, सबसे ऊंची सड़क जो लेह मनाली से होकर जाती है वो सबसे ऊंची सड़क है। मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? तो यकृत है। यह खेत में ग्लूकोज, ग्लूकोज को सुक्रोज में परिवर्तित करता है, उसे कहते हैं ग्लाइकोजन। ग्लूकोज को सुक्रोज में परिवर्तित करता है, उसे कहते हैं ग्लाइकोजेनेस एक्सिस द्वारा।
विटामिन ए द्वारा यूरिया का संश्लेषण करता है यकृत। पित्त कैसा तरल पदार्थ है? क्षारीय। और क्षारीय मतलब क्षारीय का वैल्यू क्या होता है? पीएच वैल्यू तो पहले तो जीरो, सेवन और फोर्टीन होता है पीएच स्केल, और जो जीरो से सेवन के बीच में होता है उसे एसिड बोलते हैं, जो जो सेवन पर होता है वो न्यूट्रल होता है, और सेवन से फोर्टीन के बीच में होता है उसे बेस बोलते हैं, और बेस को ही हिंदी में बोलते हैं क्षारीय और एसिड को हिंदी में बोलते हैं अम्लीय। तो यानी सात से चौदह के बीच में जिसका पीएच वैल्यू होगा उसे क्षारीय बोलते हैं। और क्षारीय पित्त कैसा होता है? तो पित्त एक क्षारीय तरल पदार्थ होता है। मनुष्य में पसलियों की संख्या कितनी होती है? तो मनुष्य में पसलियों की संख्या बारह बारह जोड़ी होती है, अगर दोनों को जोड़ दिया जाए तो चौबीस होती है। पोषक पदार्थों का अवशोषण होता है छोटी आंत में। तो पोषक पदार्थों का अवशोषण होता है छोटी आंत में। मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है अग्नाशय, और मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? तो अग्नाशय है। एंजाइम का रासायनिक प्राकृतिक एंजाइम का रासायनिक प्राकृतिक है प्रोटीन। कौन सा एंजाइम ग्लूकोज को एथेनॉल में परिवर्तित करता है? जाइमेज। दूध में पाया जाने वाला शर्करा लैक्टोज, और दूध में पाया जाने वाला शर्करा कौन सा है? लैक्टोज। गाय के दूध में हल्के पीले रंग होता है बीटा कैरोटीन। गाय के दूध में क्या होता है? तो बीटा कैरोटीन होता है। दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला पं, पं, एंजाइम होता है रेनिन। एक वयस्क मनुष्य में हड्डियों की संख्या होती है दो सौ छह, एक शिशु में हड्डियों की संख्या होती है तीन सौ। तो एक वयस्क मनुष्य में हड्डियों की संख्या होती है दो सौ छह और एक शिशु में हड्डियों की संख्या होती है दो सौ, ए, तीन सौ। जाति की उत्पत्ति का सिद्धांत किसने दिया था? तो चार्ल्स डार्विन ने दिया था। और चार्ल्स डार्विन की किताब का क्या नाम है? The theory of species, the theory of species. उसके बाद अफीम प्राप्त किया जाता है कैप्सूल फल से। काफ़ी में कौन सा मादक पदार्थ पाया जाता है? तो कैफीन पाया जाता है। तो काफ़ी में कैफीन नामक मा, मादक पदार्थ पाया जाता है। उसके बाद तम्बाकू में कौन सा मादक पदार्थ पाया जाता है? तो निकोटीन। काफ़ी में कैफीन पाया जाता है और तम्बाकू में निकोटीन पाया जाता है। चाय में थिन पाया जाता है। तो कैफीन, निकोटीन और थिन। चाय में थिन, तम्बाकू में निकोटीन, काफ़ी में कैफीन। इंडिया में झूठ झूठ की वनस्पति है डलवर्जिया। प्रकाश संश्लेषण के दौरान हरे पौधे निम्न में से किस से सोख लेते हैं? तो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा हरे पौधे कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन निक, निकालते हैं।
अपशिष्ट अपशिष्ट उत्पादकों को खाने वाले जीव को कहा जाता है मृतकोभक्षी। अपशिष्ट पदार्थों को खाने वाले को कहते हैं मृतको मृतको भक्षी। तो जो अपशिष्ट पदार्थों या मृतक जीवों को खाते हैं उन्हें मृतकों भक्षी कहते हैं। कीटभक्षी पौधों को तीज, पाखंडी पेट्रो या कुटिकुरेसिया डायनो है। जंतुओं का प्रथम संघ है प्रोटोजोआ। जंतुओं का जो प्रथम संघ है कौन सा है? तो प्रोटोजोआ है। जंतु जगत में जंतुओं का सबसे बड़ा संघ है आर्थ्रोपोडा। किस जीव को अमरत्व की संज्ञा दी गई है? अमीबा। और किस जीव को अमरत्व की संज्ञा दी गई है? तो अमीबा को दी गई है। दंत कोशिकाएं होती है पूरा फेरा यानी स्तनधारी अंडे देती हैं। ऊंट के कुबड़ में क्या संचित होता है? तो वसा संचित होता है। ऊंट के कुबड़ में वसा संचित होता है। धान में खैरा रोग जिंक की कमी से होता है, जेड एन। धान में खैरा रोग होता है और वो किसकी कमी से होता है? तो जिंक की कमी से होता है। नींबू में ढाई बैग रोग होता है और, और किससे होता है? तो ये कापर की कमी से होता है। उसके बाद फूल गोभी में ब्राउनियन रोग होता है जो बोरान की कमी से होता है। तो फूल गोभी में ब्राउनियन रोग होता है, बोरान की कमी से होता है। आलू में ब्लैक हार्ट रोग होता है जो किसे होता है? ओ टू, या ओ टू मतलब ऑक्सीजन की कमी से। जो जब हम आलू को रखते हैं किसी को स्टोरेज में तो वहाँ पर O two, absence of O two due to happen the black hole disease, this is a cause of potato, this is effect in potato. तो आलू के ब्लैक हार्ट रोग भंडारण से ओ टू की कमी होती है। चुकंदर में हार्ट रोग बोरान की कमी से होता है। ये जो वाला होता है तो जलीय फर्म होता है। प्याज के छिलके उतारने पर उतारते समय आंखों से आंसू क्यों आता है? तो सल्फोनिक अम्ल के कारण आते हैं। कुनैन प्राप्त किया जाता है सिनकोना की छाल से, और सिनकोना की छाल यूजफुल होती है मलेरिया उपचार के लिए। तो कुनैन प्राप्त किया जाता है सिनकोना की छाल से, और सिनकोना एक ट्री होता है, उसकी छालों से सिनकोना को की छाल से हम कुनैन प्राप्त किया जाता है, और कुनैन मलेरिया के उपचार के लिए उपयुक्त है। सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? तो फीमर की हड्डी जो जांघ में पाई जाती है। सबसे छोटी हड्डी स्टेपी जो कान की हड्डी होती है। इन सब में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो ग्रंथि कौन सी है? यकृत है। सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? तो यकृत यानी लीवर। सबसे बड़ा अंतःस्रावी ग्रंथि कौन है? तो थायराइड ग्रंथि होती है। सबसे बड़ी तंत्रिका कोशिका है तो न्यूरॉन, न्यूरॉन तंत्रिका कोशिका कौन है? तो न्यूरॉन है। उसके बाद सबसे बड़ी धमनी है तो एब्डोमिनल और हार्ट। सबसे लंबी तंत्रिका है सी आर टी का।
यह कुछ जंतुओं को श्वसन, जंतुओं का श्वसन कैसे होता है? तो जैसे मनुष्य फेफड़ों से श्वसन करता है, बिच्छू बुक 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 से करता है। मछली जलीय जंतु है जो कि गिल और या फेफड़े से, फेफड़ा गिल जिसे गिल, मछली का श्वसन गिल या फेफड़े से होता है। हाथी, शेर, गाय, बकरी, मेढक, सरपंच ये सब फेफड़े से श्वसन करते हैं। जलीय जंतु का श्वसन गलफड़ों द्वारा किया जाता है। खोजकर्ता, खोज एवं खोजकर्ता। चेचक की खोज किसने की? एडवर्ड जेनर ने और सत्रह सौ अंठानवे में। बेसिस सिंथेसिस जीवाणु रोग की खोज की रॉबर्ट कोच ने अठारह सौ छिहत्तर में। पेनिसिलिन की खोज की अलेक्जेंडर फ्लेमिंग उन्नीस सौ उनतीस में। तो पेनिसिलिन की खोज की अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। उसके बाद बेसिन सिंथेसिस की खोज की रॉबर्ट कोच ने और चेचक की खोज की एडवर्ड जेनर ने। और चेचक की खोज की चेचक ने विलियम हार्वे ने रक्त परिसंचरण की खोज की। उसके के बाद कार्ल डी लैंडस्टीनर ने रक्त की खोज की। कार्ल लैंडस्टीनर लैंडस्टीनर ने किसकी खोज की? तो रक्त परिसंचरण की खोज की। इवान प्लाक इवान पावलाक पावलाक ने किसकी खोज की? तो पावलाक किसके लिए जाने जाते हैं? तो ए, आगमन का सिद्धांत, आगमन के सिद्धांत के लिए पावलाक जाने जाते हैं। उसके बाद पेनिसिलिन की खोज किसने की? तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की। पेनिसिलिन दवा की खोज किसने की? तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। और बेसिक सिंथेसिस की रॉबर्ट कोच अठारह सौ छिहत्तर में, चेचक की खोज एडवर्ड जेनर ने। मास्टर ब्लास्टर की उपाधि किसे जाना जाता है? तो सचिन तेंदुलकर को। और साक्षी मलिक किस खेल से संबंधित है? तो कुश्ती से है। योगेश्वर दत्त किस खेल से हैं? तो कुश्ती से है। उड़न परी के नाम से किसे जाना जाता है? तो पीटी उषा को। वहीं उड़न परी के नाम से पीटी उषा को जाना जाता है। मधुबनी का संबंध बिहार से है। ये बिहार की मधुबनी पेंटिंग बहुत ही फेमस होती है। इस साल कुल्लू हिमालय प्रदेश में प्रदेश में पड़ता है। उसके बाद पिथौरा, पिथौरा जो कि मध्य प्रदेश का एक आर्ट है। उसके बाद पीतल की कारीगरी कहाँ पर होती है? तो मुरादाबाद यूपी में होती है। इत्र प्रदेश उत्तर प्रदेश को जान, इत्र में कन्नौज में इत्र पाया जाता है। उसके बाद चिरावल नाच कहाँ का है? तो चिरावल नाच मिजोरम का है।
पुष्कर मेला अजमेर में राजस्थान में लगता है। विशु पर्व मेला, विशु पर्व कहाँ पर होता है? तो केरल राज्य में होता है। सुइया मेला राजस्थान, नैना देवी हिमाचल प्रदेश में। सुइया मेला राजस्थान में होता है और नैना देवी मेला हिमाचल प्रदेश में होता है। हरेला महोत्सव उत्तराखंड में होता है। माघ मेला उत्तर प्रदेश प्रयागराज में होता है, जो हर साल आयोजित किया जाता है। बटेश्वर मेला कहाँ पर होता है? तो आगरा में होता है। उसके बाद ददरी मेला कहाँ पे होता है? तो ददरी मेला बलिया में होता है, जो कि सबसे बड़ा सेकंड कैटल मेला है। उसके बाद नौचंडी का मेला, उसके बाद शाकंभरी का मेला। ओणम, ओणम कहाँ का है? तो ओणम का रिलेशन है केरल से। और ओणम किस दिन को मनाया जाता है? तो मकर संक्रांति के दिन के ही ओणम के दिन को ही ओणम के दिन यहाँ केरल में ओणम नाम से मनाया जाता है। लोकरंग कहाँ पे है? तो लोकरंग क्या फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये मध्य प्रदेश में किया जाता है। गणेश चतुर्थ चतुर्थी महाराष्ट्र में, बैसाखी पंजाब में, पोंगल तमिलनाडु में, रामनवमी उत्तर प्रदेश में सेलिब्रेट किया जाता है। बिहू, बिहू कहाँ पे होता है? तो बिहू असम राज्य में होता है। उसके बाद लोसार फेस्टिवल कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? तो सिक्किम राज्य में किया जाता है। तो thank you so much for watching this video.